हरियों मैं कभी मानों भुद्ध देऊ आपका स्वागत करता हूँ मित्रों पूज्य संतश्री आशारामजी बापू जेल में है शाजिस करता शड्यंत्रकारी बापूजी के निंदकों ने कभी है सोचा नहीं होगा कि बापूजी को जेल भेजने पर बापूजी परशान नहीं होंगे चिंतित नहीं होंगे उल्टाव्यक पहले की तरह प्रसन नहीं रहेंगे आनंदी रहेंगे और खुद हम ही परशान होंगे ऐसा कभी नहीं सोचा होगा उन दुस्टों ने ऐसा विचार कभी नहीं आया होगा, ऐसी कलपना उनके मन को कभी छुई नहीं होगी, किन्तु आज जो हो रहा है सब के सामने है, बापु जी तो जेल में भी प्रसंद नहीं जो होगा अच्छा होगा आप निशिंटल होगे अपो कही लोग नहीं लाप देखते रहा हूँ अब देख लो, अब जाने जाने रहा है, जादू है जाने का थे जाने साफे जाने diving बापुजी तो जेल में भी प्रसन नहें और उनके खिलाप साजिश करने वाले, शाजिश में शामिल होने वाले, आधी सबी भले बाहर से दिखते ना भी हो, तो भी अंदर से बहुत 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 परिशान है, चिंती थे दुखिये, ये बात पक्की है, उनकी अंतरात्मा उनको कभी सुकी नहीं रहने देगी, अशान्ती उनका पीछा कभी नहीं छोड़ेगी, क्योंकि एक महान निर्दोस संत पर जुटे आरोप लगाए है, जुटी निन्दा किये उनकी, अभी 18 मार्च को मैंने घनाक्षरी चंद में एक कविता लिखिये, जिसमें ये बात कहने का प्रयास मैंने किया है, आप सुनिये, घनाक्षरी चंद में बात को सुनने से बड़ा आनन्द आएगा, सुनकर फिर इस वीडियो को शेयर भी जरूर किजिएगा, और कमेंट में जरूर बताना कि आप मेरी बात से सहमत हो या नहीं, सुनिये मेरा घनाक्षरी चंद, बापु का शिश्य होने का मुझे अभी मान है, और आपको है या नहीं, जरूर बताना में तरो कमेंट में, चलिए सुनिये, सारे जग से निराले, गुरु देव बापु मेरे, सारे जग से निराले, गुरु देव बापु मेरे, कल जुग के रिशी है बापु जी माहान है, हरे हाल में प्रसन रहते है बापु सदा, निन्दा करने वाले ही होते परेशान है, सब का मंगल बापु सब का भला है बापु, सुनियेगा, सब का मंगल बापु सब का भला है बापु, धर्म का विनाश है, धर्म की वेजान है, कवी मानो करता बापु के गुण गान है, बापु का शिश्य होने का मुझे अभी मान है, जय गुर्देव, जय जय गुर्देव, का सब के खापु, प्रुदेव, जय जयुलने क्या है,